तच्चेति परम जोती समम समस्ते रनंत परेयाये दरपन तलईव सकला प्रतिपलतिपदार्थ मालिका यत्र जीवन जीने की अपनी अपनी शैली होती है अर्थात शरीर रुपी पडोसी के साथ जीव कैसा बरताव करें कैसा व्यवहार करें सलूप करें इसकी न्यारे न्यारे जीवों की अपनी अपनी स्वतंत्र पद्धती होती है मोह करने को भी उस पडोसी को अपना मानने को भी हम स्वतंत्र है और न मानने को भी स्वतंत्र है अपना मानने में भी कितनी डिगरी में हमें अपना मानना वह भी स्वतंत्र है एक-एक चीज की स्वादिंता है ये हम इसको थोड़ा सा ऐसा समझ सकते है कुछ लोग तो इतने मूही होते है रेल में हम प्रतेक्ष देखते है कोई यातरी आकर बैठा बैठा ही नहीं कि कोई रेल के अपसी लोग ऐसे होते है बैठे वाले बस चर्चा छेड़ देते है आप कहा से आए आपको कहा पर जाना है इतने में ही आप वेज चुप नहीं रहते अच्छा अब करते क्या है वहाँ पर अब देख सकते हैं ऐसे अकसर लोग मिलेंगे दो गंटे की बुनकियावधी में होती है वहाँ पर मिलना बना है वो इतने पास आकर खड़े होते है और फिर जाते समय भी हम उनको देख सकते हैं बराबर उनको छोड़ने के लिए गेट तक जाते हैं वहाँ तक फिर सम्भोब होने तो सामन भी बराबर से डोहेंगे और उनका बर्त डेट आदी लेना कभी नहीं बूलते हैं अपन सब यह तमाशा देखते रहते हैं जहा जहाँ पर हम फसे हैं वहांसे भी निकलने पारे हैं और यह नए नए गड़े खोद रहा है कैसे पार पढ़ी गया किर लोग तो इतने मूहित होते हैं मुफत की भी आपत मुल लेते हैं मुफत की आपत कुत्ता पाल लिया बस कुत्ता मर जाए तो दो दिन बोजन नहीं कर सकते है इन निवली डेवलप्ट मोह क्या कहेंगे इसको खड़ा करीला प्रसंग छे क्या कहा मैंने ये शादी भी खड़ा करीला प्रसंग ही है माता पिता के प्रती मोह होना ये आभी पड़ीला प्रसंग है लेकिन शादी करके बच्चे पैदा करना और उनके पृति मोह स्थापित करना ये खड़ा करे लो प्रसंग्चे समझे सभी मोह को स्थापित करने में सबके आपने अपनी विचितर बात है ये जो जितना निर्मोही होकर यहाँ से जाए वो सलेखना नाम पाता है और उसकी उतनी सफलता होती है कहने की बात मेरी इतनी सी है देह तो जाएगा ये सभी कहते ही है प्रत्यक्ष किम प्रमानम हम प्रत्यक्ष रुप से इसको अनब होते भी है देखो हरी एक नोट पर लिखा है I promise लिखा है आपने पड़ा होगा मैं प्रतिग्या करतो मैं इसको दूँगा अपने हाथ में आई ये है मैं आगे इसको चलन है ये कोई घर में रखने की साधन सामगरी थोड़ी है ऐसी मैं आगे इसको फॉर्वर्ड करूँगा ये चलन में इसको बादा नहीं करूँगा वेश्यस हम लक्ष में आती चंचल या का कौन पतियार नोट सोय में बोल रही है आज तेरे पास है कल किसी और के पास होगी कोई मोह बढ़ाना चाहे उसके लिए कोई क्या कर सकता है देहे आज हमारे पास है कल इसी के परमणों बिखर कर कही और चले जाए अन्यरूप हो जाए और ये परमणों कल की सुरूप थे उसको क्या ठीका ना है लेकिन कोई मोह करे उसको हम क्या कर सकते है हम देखते हैं अन पहरागी की पुठ देह के नश्वर्ता का संकेत सूचना किस प्रकर आती है उसको हम थोड़ा से देखते हैं। धर्मानतरों में भी और कहा कहा पर क्या क्या आया उसको थोड़ा देखते हैं। और और भी कही कल जैशा हमने देखा तो शिला लेकादी में थोड़ा बहुत जितना मेरी पकड में है पढ़ने में उतना सब हम सब देखने का प्रयास करते हैं। देखिए कालिदास ने महा कभी कालिदास को को नहीं जानता उसकी प्रसिद्ध सुक्ती है मरनम प्रकृती शरीरियनाम। अर्थ शरीरियों का मरना ये नेचर है जातस्य मरनम ध्रूम। ये ध्रू सत्य है कि जो जो भी यहाँ पर आया है उसको देह का त्याक करके जाना है। अभी भगोद गीता की भी आपने एक्जेम दी है दूसरी आदे में बहुत महतुपूर्न सुत्र है जो यहाँ के भी विद्वान यद्वा तद्वा बोलते रहते हैं। कोई बताएगा आशे उसका ये है वासासी जिर्नान यथा विहाय। जिस प्रकर कोई बोली है अर्थ कोई बताएगा वासासी जिर्नान यथा विहाय। बोल वासासी वासासी वस्त्र को वास वस्त्र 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 वासासी जिर्नान यथा विहाय। जिस प्रकर जिर्न वस्त्र को जिस प्रकर त्याक कर देते हैं और नवानी और नविन को ग्रहन करते हैं ठीक उसी प्रकर ये शरीर रूप वस्त्र को छोड़कर नवे शरीर को अंगिकार करते हैं ऐसा सर्वत्र लिखा है मैंने कल कहा ता जितने भी आप हिंदू मुसल्मान के भी शास्त्र पढ़ोगे आप या अध्यात्मिक संस्कृति सर्वत्र ये कहती है कि देह तो जाएगी उसका जाना अवस्चम भावी है अब देखिए सलेखना के तरफ से थो मिलेगा आज मुझे सुबह मिला उसके लिए प्रिटुकलर सब्द उन्होंने दिया है प्रायोपवेशन सलेखना के लिए उनके यह प्रिटुकलर वर्ड है प्रायोपवेशन वैसे आप लोग सब जानते हैं पतंजली कृत यह जो योग के अस्टांग है यह यम नियम आध अभी आभी आप लोग ने पढ़ा न बहुत गीता में तो उसमें अंतिम अंग क्या बताया है समाधी तो यह इसी समाधी की तरफ संकेत करता है ध्यान प्राणयम शौसोचोज वो सब लिया है उन्होंने और अंत में समाधी लिए है अपनी तरफ संकेत करता है अब कल मैंने एक बात आकर जहापर आकर मैं रुका था कोई याद दिला सकता है मुझे मैं कहापर आकर रुका था मैंने कल कहा था कि मैं इस प्रकरेंट से आगे कल खड़ा हूँगा वैसे गाडने जहलानी की बात आप कह रहे हो उसको मैं थोड़ा सा उठाओंगा आबे वैसे मैंने कल और एक बात कही थी आपको याद होगा तो देखो आब मैं कुछ बोलूँगा अब ब्रह्म में पालना उसका आके अच्छे से वाइड ओपन करके सुनना इस बात को समझ जने का प्रयास करना सांपरदाई की नहीं बनना चाहिए क्या मतलब है आपको क्षण भर में ये लगेगा ये तो वैदिकों की बात करने लग गए ये तो जैनी की बात करने लग गए हम एक आगर एक मुखे न हम इस बात को विचार करे देखो ये जितने भी मत संपरदाई खड़े हुए है यह भूल और भर्म से खड़े हुए है मूल सेंस मूल थीम कोई अन्य नहीं रही थी मैंने कल यहाँ पर आकर रुका था मैंने कहा था वैदिकों ने ब्रह्म निर्वान कहा का कंसेप्ट का यहाँ पर आकर रुका था और जैनी बोध्धों को ये ब्रह्म शब्दा अच्छा नहीं लगा मैं उसका सेंस खोलता हुआ भी तो उन्होंने निर्वान शब्द का प्रयूक किया एक विधायक कथन है और एक निशेधक कथन है क्या बोला मैंने? विधायक समझते हैं आप विधायक किसे कहते है विधायक नहीं समझे विधायक विधी परक विधी परक अभी भी नहीं समझे विधी परक पॉजिटिव अप्रोच ये शब्द आपको कही गया है विधी गया है ये विधी की बात नहीं है विधी परक निशेध परक विधी परक, निशेद परक सब तबहंगे आपने पड़ा है सियात आस्ति, सियात नास्ति ये विधी परक है अभी पकेड में आ रहा है कुछ? अभी भी नहीं सियात पिर कुछ है ना अपन केहते हैं ये साथ भंगे है कुछ विधी परक है اور कुछ निशेद परक है विदी मतलब अस्ति और निशेद मतलब नास्ति तो कहने की बात यह है मेरी कि वईदिकों को विदायक कथन अच्छा लगा और जैनी बोद्दों को निशेदक कथन अच्छा लगा अभी क्या है उसका सेंस मैं थोड़ा बताता हूँ देखिए ब्रमा निर्वान कार्थ यह निर्वान में भी गटित होगा सलेकना में भी गटित होगा और बेहत्याग में भी गटित होगा अपने अपने स्तर पर सब गटित करने का प्रयास करें ब्रमा निर्वान कार्थ वे लोग मानते है आप लोगों ने सुना था आज के लोग यह मानते है कि जब भी जीव निर्वान को प्राप तो हता है निर्वान के नाम पर क्या मानते है वह दिख अभी उसकी छोड़ो लेकिन वो ब्रह्म में विलीन हो जाता है ब्रह्म में लीन हो जाता है मानते है फिर वो मानते है एक दिपक है फिर एक बड़े दिपक में जाकर मिल जाता है ये तो ब्रांत कल्पनाए हैं लोगों की ऐसा नहीं कहा था ना उन्होंने मूल तो ब्रह्म मिर्वान कारते ब्रह्म मतलब होता है लीन होना ब्रह्म लीन होना मतलब अपने आत्मा में पूर्णतया लीन होने की बात थी वो व्यापक होने की बात है व्यापक ही होता है और क्या होता है निर्वान मतलब व्यापक नहीं होता है व्यापक मतलब पूर्णतया फैलना पूर्णत है फैलना मतलब अपने गुणों का पूर्णविकास फैलना फैलना मतलब ऐसे थोड़िये कोई क्षेतर के आपक्षा से फैलना था कि देह हटा देखो देखो थीम वही है सब जगर वे कहते देह रुपी पड़दा आड़ा आ रहा है आज के लोग कह रहा है आज के लोग देखो मूल कंसक्ट में कोई गड़बड़ी नहीं है मूल वैदिक कहो कुछ भी कहो आप मेरे को पूछोगे आपको तकलिव होगी मूल सब एक ही बात है यह वैदिक कैसे वैदिक बन गया आज का वैदिक यह बहुत बड़ा किस्सा है इसके लिए इतना समझना काफी है बात तो इतनी सी थी हमारा मस्तक आपके चर्णों में है इतना ही नहीं समझे तो बली की प्रता चालू हो गई है मस्तक मस्तक चड़ाना मतलब आपनको जुकने की बात थी वहाँ पर तो आज लोग क्या मानते हूं उसकी बात थोड़ी कर रहा हूं मैं मैं तो कह रहे हैं वहाँ पर तो इतना ही था न मस्तक को चड़ाना मतलब मस्तक को जुकाना अरपन करना मतलब ऐसा थोड़ी है क्या अलग करके अरपन करने की बात थी आज का लोग क्या मानते हूं उसके बात मेरी नई है मैं क्या कह रहा हूँ वे ये कहते है कि ये देह आड़ी आ रही है अपने भी कहा एक कलेश में कहा पर कहा बोलिये राइट वेरी नाइस ये मोह रूपी चादर आड़ी आ रही है इसको थोड़ा सा अलग कर दो तिरस करेनी भरेन मजन तू निरबरममी सममेवलू का अंतिम कलेश अमरिचंदर स्वामी का आत्म कहती का जीव जीव अदिकार का जिसमें कहा इसको तिरस करेनी भरेन ये तिरसकरिनी ये पढ़दे को थोड़ा अलग कर दो और फिर देखो कैसा ग्यान आवोद सिंधू कैसा उचल रहा है देखो तो उसमें डुपकी तो लगाओ अभी पढ़दा ये मोहो का साधन है ने ये पढ़दा अभी वो क्या कहते है ये शरीर को हटाओ तो ये बादा हट जाएगी तो फिर आत्मा व्यापक हो जाएगा ऐसे में मानते हैं आज के लोग की बात है मूल तो ऐसा कहीं कुछ नहीं था और मूल का इसे भी सचमुच ऐसा समझना है इस देख रुपी चादर मतलब देहे के प्रती जो ममत्व है अथवा द्रवे मोक्ष भी आप लेते हो जब शरीर हटेगा तो आत्मा व्यापक होगा व्यापक मतलब गुणों का पूर्ण विकास होगा ऐसा आर्थ लेना था आपको अभी जो ब्रह्मा निर्वान कहते हैं क्या माना जैनी बोद्धों ने निर्वान निर्वान कहो आप निर्वान नास्ति परकतन है शुनिता को प्राप्त होता है ऐसा बोलो तो वैदिकों का कहना है क्यों आप नास्ति नास्ति की धुन लगा रहे हो अब पूरा फैलता है ऐसा क्यों नहीं बोलते हैं आप अच्छे लग रहे ना बात आपको आप मिर्वन हट गया हट गया हट गया क्यों बोल रहे बार बार तो जैनी बोधों को ये बोलना पड़ा कि नहीं नहीं सुनो सुनो दिहान से हम जो शुन्यता की तरफ बढ़ रहे है शुन्यता जग जग आया ना मेरा कुछ भी नहीं ये शुन्यता की बात कड़ी हो गई तो वैदी के ये कहते है प्हलने की बात रुखो, आश्तिपर एक बात करो जैनी बोधों का ये कहना रहा इसमे कि अपनी सत्ता को भी विलीन करना है अपनी सत्ता का भी विकल्प नहीं रखना है मुझे व्यापक होना है ऐसे विकल्ब से भी बसो बसो शुन्य हो जाओ आप समझते हैं मेरे बात को देखो उनकी भी आपक्षा समझो अपने भी आपक्षा समझो कथन दो नहीं है कथन का मिरूपन दो प्रकार से है आज कौन क्या मानता है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है मैंने पहले ही कहा था सामप्रदाइक नहीं बनना चाहिए आगे बढ़ना है अभी आई आपने प्रकरण में आज कल एक प्रचलित चीज़ होती है अभी तो बहुत लोग है जो दाहिये सांसकर में भी कोई जाता होगा एक अच्छा अनुबह हो है जाती स्मरण का निमित बनाता स्रेमद राच्चंदरीजी को आपको ग्यान में होगा वहाँ पर एक हंडी फोड़ी जाती है मठका फोड़े जाता है आपको ग्यान में है यह सब वो मठका फोड़ना कायक प्रतिके मान वे यह कहते है यह तो देह तो खतम ही हो गई है यह तो मरी ही गया है अभी सच्चे अर्थ में यह मरे सच्चे अर्थ में मरे इसका मन रुपी पंची भी मर जाए और वे कहते समय में भी आईसा कहते है वासना का ठिकरा फोड़ दो क्या बोलते है उसको लेकिन जनम मरें जनम मरें की श्रिंकला जिसका आधर भूत यहाँ पर बात आ रही थी चार पास दिन पहले मोह मम्ता कशाय और परीग्रह वो आधर आईसे बात आ रही थी दो चार दिन पहले तो कहते हैं वो वासना कर ठिकर फूड जाए और देखो फिर परमपरा कैसी चल प पढ़ी पहले अपने जहिनियों में भी यह सब इतिहास की बाते हैं गाड़ा जाता था सबको एक साथ क्या-क्या पहले जलाने की प्रपति आईसे नहीं थी आपनी भी यह आपको मिलेगा रामधारी सिंदिन कर भारतिय संस्कृति के चारा ध्याय इसमें उन्होंने विस्त अभी क्या रहसे उसके वो भी मैं थोड़ा सो खोलो पहले गाड़ा जाता था और गाड़ के वो चैन से नहीं बैटते थे पिर गाड़ के फिर उस पर आम का पेड़ लगा देते थे तो फिर यह कहते थे यह मेरे पिता जी को यहापर गाड़ दिया था उनके शेरिर को और उस पर आम लगा देना तो एक ख्याल में चीज रहे या आम के मादम से कि यहाँ पर गाड़ दिया गया था उस पर कुछ न कुछ पेड़ पोदाल लगाई देते थे यह मेरी माँ को यहाँ पर गाड़ दिया था और उस पर यह नीबू लगाया है हमने अब वो यह भी प्रचलन चल पड़ा फिर कहने का भाषा इसी चल पड़ती थी यहाँ पर क्यों लगाए भाईया तो वो कहते थे यहाँ की हड़ी इनकी हड़ी वो जिर्न होकर वो खाद के रूप में वो पेड़ को पोशद्न करेगी यह जितनी भी भाषा है उस भाषा का क्यार रहसी आप समझते हो वे अभी नहीं रहे है वो जो पार्थी उनका शरीड था वो मिट्टी मिट्टी में मिल गया है यह भली महंतिया हमें ग्यान में रहे उनका एक्जिस्टन्स अभी उस दैहिक रूप में कुछ नहीं है और वो जीव है वो अपना अपना सफर तय करता हुआ जैसे आया था वो इसे अपने परिणामों के हिसाब से बहुने के लिए चला गया लेकिन पिर उसके नाम पर भी तकलिब होने लग गई क्या तकलिब होने लग गई जैसे गाड दिया कुछ नहीं सही पेड़ पो दे तो कौन लगाए तो वो चबू तराइक कर देते थे उस पर यह परमपर देखते हैं क्रिश्चनों वो गरों में तो आम देख सकते हैं रेलवे वगरे गुजरती है बस गुजरती है तो गाउ के बाहरिया इसे स्थान होते है तो जहाँ पर क्रिश्चन वगरे लोग है अथो मुस्लिम लोग है सपष्ट देखते हैं एक टॉम कर देते एक टॉम स्टोन खड़ा कर देते वहाँ पर ग्रेवियार किसने देखा होगा और एक नेम प्लेट भी डाल देते है वहाँ पर आप देखेंगे एक आग गुमाएंगे तो सेकुर नेम प्लेट सापको दिखेंगी तो फिर एक तकलिब खड़ी होती है कि गौन करने के नाम पर ये फिर मुक्य होने लग गया कैसे कैसे अब गार देने की बात ये थी कि उसको भूर जाओ लोक में भी कहते है कि गड़े मुड़ों को मत उखाड़ वाले तो हमने तो गार दिया ना लेकिन गार के उखाड़ा तो ने ना उखाडने बराबर ही तो है नहीं कैसे उखाडने बराबर है तुमने चबुतरा कर दिये वहाँ पर और चबुतरा करके तुमने एक चिन नक्की कर दिया कि यहाँ पर हमारे दादाजी को गाड़ा था हमारे हमारा पन छूटने ने तुमारा और गाड़ा तो गाड़ा नेम प्लेड भी यहाँ पर एक आदमी सो एंसो नेम तो यहाँ पर रहता था तो यह बहुत हवी होने लग गई तो यह परमपरा मिठना जरूरी हो गया इसको लेकर भी मुहो करता है यह तो कहते है एक काम करवा भी क्या किया जाए तो कहते है जला नहीं यह पंद्धती उचित है तो जलाकर पूरी राक कर दी जाए उसके तो राक मतलब अभी उसका कुछ भी नहीं रहा तो नेम प्लेट के नाम पर भी उसका नाम मुनिशन नहीं रखना चाहिए हो गए ना हो गए वो और वो राक भी मोह वाशाद वो राक भी हम फिर घर पर लेके आए आप समझते हैं मेरी बात को हम फिर मोह में उलज गए ने उसको देखो परमपरक कैसे बिगड़ती गए वो राक वो तो प्रतीक इसका था क्यों खतम हो गया अब राक हो गया अब क्या रहा उसमे लेकिन लोगों ने तो राक घर पर भी लेके आए अब जानते होंगे गांदी जी भी जब गए थे तो टू जिरो सिक्स कंट्रीज में उनके राक चली गए अब आटोबाइगरफी सब पढ़ ले ना उसमें सब मिलेगा आपको और फिर गुर्देव भी गए थे तो फिर क्या हाल हो हाता सब जानते होंगे फिर थोड़ी थोड़ी राक करकरके फिर इतने इतने बड़े गड़े तक हो जाते वहाँ पर मतलब है यह नहीं समझते हैं वो मोह को अभाव करने के नाम पर हम फिर मोह को पुष्ट करते हैं लेकिन मैं और एक चीज़ बता तो आपको हमने राक लाई और उसको बांदी घर के बीच-वीच लाल-वाल कपड़े में कुछ बानते हैं क्यादे नहीं जानता हो ऐससे कुछ तो अभ और लाते हैं तो वो काहे के लिए मोह पाल रहाब तुम तुम मोह पालने के लिए नहीं हो वो यह समझने के लिए लाई है वो राक कि अभी बार बार नहीं रोना उसकी तरफ देखो यह खतम हो गए जिसके लिए तुम रो रहे हो आत्मा के लिए तो definitely नहीं रो रहे हो तुम तुम तो देह के लिए क्योंकि जगडने वाला भागने दोडने वाला तुम्हारे सेवा करने वाले ये देह ही था और ये देह की देखो वो इतने से कपड़े में आ गई है खतम हो गया अब उसको देख देखकर फिर से मोह नहीं करना और भी लोक में जितनी भी परंपराय पड़ी है जैसे दीपक बुझने को होता है दीपक बुझाओ ऐसा नहीं कहते लोक में क्या कहते बताओ आभी बहुत अच्छे से बताओ नहीं कह सकते आप लोग बोलो आप लोगों नहीं सुना कभी गर पे कोई दादा दादी होंगे वे तुरन कहते दीपक बुझाओ आइसा नहीं बोलना, अभी दीपक कहा रहे है जो कोई बोले, खेली खतम है पूरा वो बहुत सोस्ता हूँ इस बात पर यह बहुत कठीन है इस काल में समय तो होना इतनी कृत्रिमता आ गई अभी सर्व प्रकार से अभी थोड़ा बहुत पढ़ रहे है यता संबु सदाचारी जीवन जी रहे यह बहुत बड़ी बात है लेकिन वो खतम हो गई वो दम क्या, पहले कहते हमने भी थोड़ा बहुत देखा कहते हैं तो बुझाना नहीं कहना इसको बोलो, बढ़ाना, इसको बढ़ा दो बढ़ा दो मतलब, बढ़ा दो मतलब बढ़ाना नहीं बढ़ाना मतलब बुझाना अभी सुनो, सुनो, उसका विकास कैसे हुआ लोक में देखो अभी दुकान भी बंद करना नहीं बोलना कहते हैं वो दुकान बढ़ाने जा रहे, बन करना नहीं बोलना, वो दुकान में नहीं था वो प्रचलन, तुमने दुकान में कैसे डाल दे, वो तो दीपक में था, और दीपक रिप्रेजेंट्स जीव, आत्मा, तो ये दीपक बुझता नहीं है, ये दीपक बढ़ता है, बढ़ा दि है ऐसा को हो आगे के सफर के लिए अतो बहुत अच्छे बासे में बढ़ा है मतलब सलेकना रूप धर्म को अंगेकार करके मिश्चित तोर पर उसकी गुनवत्ता बढ़ी है एक और लोक में घड़ा भी फुटता था तो उसको एक कहते थे हो गया कल्यान सुना नहीं सुना ये ये तो एक एक चीज हमने सुनी है अब बहुत टाइम पहले सब और इसके मुख से हम भी ऐसे मुहले में रहते थे जहां पर लगबग सेकड़ों फैमिलीज रहती थी और सभी जात पात के तो उसके माद्यम से सब संस्कृति पकड़ में आती थी अब हम इतने सोफेस्टिके बिल्डिंग्स में रहते हैं और मुश्किली है दुसरों कोई दिखे अब हमको कैसे क्योंकि बहुत सारी परंपराएं संस्कृति ये देग देखकर सब के बीच में रह रहकर सीखा जाता है यह को पुस्त के पढ़कर बहुत पार पढ़े किया ऐसे कुछ नहीं होता गड़ गट में जैन इसको गट कहते ही है उसमें कौन सी बड़ी बात है क्यों गट को भी उदरा कर नहीं कहते क्या गट गट सुनो सुनो गट बनाने वाले कुमार को प्रजापती कहते है बहुत साइंस है बहुत साइंस है आईसा ही किसी की कालपनिक बात नहीं है धर्म मतलब क्या प्रजापती कहते है उसको और प्रजापती एक भगवान का नाम है आप जानते है ब्रह्मा का नाम है देखो यह बोल रहा है प्रजापती अब प्रजा तो उसको भी कहते है प्रजा किसको एक एक जनतों को भी प्रजा कहते है मैं क्यों कह रहा हूँ इतना सारा मैं इसलिए कह रहा हूँ यह घट रिप्रेजेंट शरीर तो घट फूट गया शरीर विनस गया तो कहते है इसका कल्यान हो गया क्यों कहना हमेशा हमेशा के लिए हुआ हो तो निर्वान के लिए चला गया कल्यानी होगा उसका अरे कल्यानक क्या चीज़ है भाया हमेशा हमेशा के लिए चल जा जा तो कल्यानी के रहा हमेशा के लिए भले न जाए चुपचप निर्मोही बनकर छूटे तब यो कल्यानी है कल्यानक का बीज है उसमें पड़ा सलिकना के रुप में आप देख रहे हों कोई मरने के बाद वो सीर मुंडाने की परमपरा भी देखो, सब जबे एक ही साइंस है उसमें वायराग के पोशन होना चाहिए सीर मुंडाने तो आम पर चलन है कब मुंडाय जाता है सीर बताओ जब विद्वा होती है जब कोई वायराग के पर संग होता है प्रतिक होता है क्या बोला मेने ये श्रिंगर का प्रतिक है और बाल हटे मतलब हमको अभी कोई राग नहीं रहा किस में सजने में धजने में आदी अब देख लिए इसलिए पहला कदम वई धव्य का पहला कदम सीर मुंडाने की तरफ होता था और फिर बाकी के आब उसे न त समझ में आता है तो सीर मुंडाने की परमपर भी एक वैरग्य का प्रतिक था अब हमको कोई रस नहीं रहा इसमें वो कोई ऐसे थोड़ी वे मरे तुम हमको करना पड़ता है करना पड़ता है करना पड़ता वरता कि कहा बाता यहाँ पर वो तो इतना वैरग्य हुआ है अब हमको कोई सार बुद्ध नहीं दिखती ये लोक में फहली परमपरों को थोड़ा मैंने बुद्धी प्रमान यहाँ पर बताए है ज़्यादा तो मैं भी नहीं जानतों जितना जानतों उतना मैंने मेरी बुद्धी अनुसर खोलने का प्रयास किया है वैसे आज ही और एक चीज मुझे मिली है मैं वैसे ही सर्च कर रहा हूँ अध्यन तो मैंने सब पहले कर रहा है करता रहता हूँ ये अच्छनक अध्यन का फल नहीं होता है आईशा आईशा थोड़ी कोई क्लिक करो कम्पीटर पर समाधी खोलो और पूरा-पूरा-पूरा मैटर आता जाएगा और वो तुम्हें जानता भी नहीं हो कुछ ये तो पढ़ा वाला सब ये तो ग्यान में रहता है हमने कहीं पढ़ा है कल का प्यपर ये प्यपर नहीं है वैसे आपको लगए ये इसी पर अपर पर है तो ऐसा है तो फिर फिर सोर्टिंग चलो होती है हमने कहीं पढ़ा इस सम्मन में मैं आज आपको बहुत शांदर चीज पढ़के दिखाऊंगा ये एक अर्टिकल है ये अर्टिकल विनोबा भावे जी का सलेखना हुई थी उसकी मुखेता से आर्टिकल लिखा गया है ये विविदेताओं से और नए नए प्रमेय से भरा ये परकरण है अपको बहुत लाबदाएक होगा ये देखें ये अर्टिकल लिखा है मुल्चन बढ़ जाते जैन मुल्चन जैन ने लिखा यी आर्टिकल अपने ही जैन है कोई, थे अभी तो होने का क्या सवाल है होंगे भी तो उनका ये आर्टिकल है तो वे यू समझो एक प्रत्यक्षदर्शी है इस गटना को तो वे कुछ लिख रहे है प्रत्यक्षद दर्शी इसलिए है थोड़ी में बताओ ये प्राकृतिक चिकित सक उस जोन के रहे वर्धा के वर्धा महाराश्टर वर्धा की क्या विशेष्टा है ये विदर्ब में मियर नाखपूर यू कैन से वर्धा की क्या विशेष्टा है जैसे साबर मति आश्रम है जैसे शांती निकेतन है रविंदर नाट्टा गुर का गांधी जी का ये प्रचली थे ना वैसे वर्धा ये मूल आश्रम रहा सादने भूमी रही विनोबा भावे की तो देखिए मैं थोड़ा सा अर्टिकल के मादम से कुछ कहूँगा आवशक तब पढ़ी तो पढ़ूँगा नई तो फिर उसके विना भी काम चलेगा यहाँ पर बात आईसी है कि यहाँ पर अभी अभी ताजा सलेखना हूँ यह विनोबा की तो वह अर्टिकल लिख रहे है उसको और यह और यह थोड़ी और पहले बात बोल दो आपको 1976 में वरिनी जी जिनेंद्र वरनी उनको लगा कि मेरा देह अभी जीरन शीरन हो रहा है मुझे सलेखना लेनी चाहिए यह कब की बात है 1976 की तो उन्होंने एक लिखी रूप में विनोबा भावे को एक चीज लिखी उसमें पूरे डिटेल्स लिखा था कि मैं अभी सलेखना की सोच रहा हूँ यह अपस में पत्र विहवर इनका चलता रहता था सब तो विनोबा भावे के पाथ जब भी यह चिट आई और बहुत प्रेशर भी आया साथ साथ कि कुछ भी करो रोको इनको जिनेंद्र वरनी जी को रोको इनको समाधी सलेखना से दूर रोको अभी नहीं करना है तो शांती सागर महराज के भी एक चिट्टी आई इनोबा भावे को यह सब इसमें लिखा है जो में पढ़ो और साथ साथ अपने कारण जा के धन्य कुमार भोरे नाम तो आपने सुनने का सावाल यह खड़ा नहीं है देखने का तो वैसे ही सावाल खड़ा नहीं है तुम लोग होगा क्योंकि वे तो गुजर गया भी साथ आड़ दस साल होए होंगे क्या मालूम लेकिन वो बहुत अच्छा एक अग्रणी विद्वान रहे महाराष्टर जोन के और अधिकांच ग्रंथों का उन्होंने मराठी अनुवात किया है बहुत अच्छी सात्विक प्रवृत्ति के विद्वान रहे तो देखिए वे भी वहाँ पर पहुंच गए कहा पर वारानसी जहाँ पर अपना एक प्रकर से हेड़कॉर्टर बनाये था किसने जिने इंद्रवर ने मैं बार बार प्रशने इसलिए पूछ रहा हूँ अब जागरत तो होना बराबर तो जानते हूँ उसमें ये लिखा हूँ उन्होंने विनोबा भावे जी ने कि महावीर ने देह का त्याक कब किया आप जानते है भाईया थोड़ा इस तरफ आओ अरे क्रिकेट में आप लोग करते नहीं ये क्या ऐसा है थोड़ी आओ थोड़ो हो देखो ऐसा है फेस पूर्णत है दिखना चाहिए वक्ता का आपको और सुनो वक्ता भी आपको पूर्णत है देखे इस प्रकार आपको बैठना चाहिए उसमें कुछ रहस्य होता है आप गाफिल थोड़ो हो जाए तो वक्ता सचित करेगा परसनली भी आपको ग्यान कराएगा परसनल आवेकनिंग कराएगा और एक एक्सप्रेशन को देखने की मुख्यता होती है कहा तो कहा कुछ कह रहा था महावीर भगवान उन्होंने चिट्टी में लिख भेजा कि महावीर भगवान क्या आयू में गए तो वहाँ पर उन्होंने वो तो सब जानते ही थे उनके हर एक पर प्रवचन है तो यूर सर्प्राइज एक एक आपको बोध दो पर जैंग पर गीता पर हर एक पर उनके प्रवचन मिलेंगे और जानते हैं यह जितने भी आच्छे काम होते है प्रतिकुलताओं में ही होते है बले लोकमान नितिलक हो रविंदर नाट टैगर हो महात्मा गांदी हो पंडित नहरू हो विनोबा भावे हो सब का सब साहित्य का सरजन बोलिये जेल में बैठकर रुआए क्या बोला पूरा लिटरेचर जितने भी लिखा ये गीता पर जितने भी अध्यों प्रवचन किये है अठरा अध्यों पर हजारो वो सब जेल में हुए सब क्रमबद और वे सोम उनों ने बोला ये जेल में नहीं रहता तो ना ये क्रमबद प्रवचन बनते मैं इनका संकलन भी बहुत अच्छे से हो पाता वो उसका रेकॉर्ड भी होता था सब ये वही पर रहकर होता था जेल में तो देखिए मुझे तो क्या कहना है तो उन्होंने लिख भेजा कि वे 72 की उम्र में चले गए महावीर और बोले कभी रादी भी कब गए सब का लेखा जोका ये कुनोंने बहज दिया कहकर और कहा अभी तो आप 50 के हो और मैंने आपको देखा समझा है अभी ये कुछ कदम नहीं उठाना है आपको और ये लिख भेजा पहले विनोबा पहले मैं समाधी करूँगा और फिर आपका नमबर लगेगा ऐसे उसमें ये भी लिख भेज जाता ये अपना एक बहुकता भरा कतन है बात बाकी प्रतिकुलताओं को किस ने देखा है उम्रे में तो नहीं बान सकते ना किर सल लेखना को वो तब आकिसमात आई हुई प्रतिकुलताओं भी होती है बहुत सारी तो फिर आगे चल कर एक नमबर 1982 फर्स्ट नमबर 1982 का दिन था जिस दिन विनोबा भावे ने आहार पानी जल आदी समस्त वस्तों को त्याग कर दिया ये सल लेखना की सल लेखना की तरफ बढ़ गए थे आभी है क्या दिन था वो एक नमबर 82 की बात है तो अब देखें ये जीवन भर अभ्यस था इन लोगों का हर पानादी का त्याग उनके लिए कोई बड़ा संकट नहीं रहता था अरे जिस दिन अब पढ़ना बहुत गांदी जी इनको सब जितने भी फ्रीडम फाइटर से रहे देखो लोग के आज़ादी की बात हो या आत्मी का आज़ादी की बात हो निश्क अशारूप से कोई काम करना हो तो सबसे पहले इंद्रियों को जितने की प्रवर्टी होनी चाहिए सब जगा जिस दिन अब पूरे लिखा मिलता था मैं चार दिन के बाद मैं जहल में जाओंगा जाते ही पहला कदम वहाँ पर रहेगा मेरा गांदी जिस पष्ट बोलते थे फालोर्स को ऐसा मेरा पहला कदम उसमें जाएगा तो पहले कदम के साथ मेरी प्रतिग्या जारी होगी बो अहार पानी सब का मेरा त्याग होगा मैं रुकूंगा देश दिन बीज दिन देखते हैं पिर उसके बाद यह आपरोच लेना पूरी उनके प्रॉपर यह प्री प्लैंड है यह चीज़ अईसा थोड़ी होता है कि मन में आयर कर दिया ऐसा नहीं चलता है तो फिर एक दम पहला कदम रखा और सब त्याग हो जाता था उनका तो फिर सब अंग्रेज हों को भी पता रहता है देखो अंग्रेज हों को भी डरने का दुसरा कोई तरीका नहीं है अब जानते हैं सब जानते थे अंग्रेज कि गांदी जी यदि अनिशन से मर जाए यह भरतिये लोग अपने को छोड़ने वाले नहीं उनकी भाष़ा में को हो तो इस बुढ़े को किसी भी प्रकार बचाया जाना चाहिए नहीं तो फिर हमारे कोई खेर नहीं अब देखे उनको जबरदस्ती करकरके अब पढ़ लेना पूरा जबरदस्ती करकरके दूद पिलाए जाता तो महत्मा गांदी चुक और इतना ही नहीं उनका देख देखकर कितने ही जनोंने हमको भी दूद खीर पिने मिलेगा इसलिए अपने कुछ भारतिय बांधों ने भी यह करनी की चेश्टा की थी उपक्रम लेकिन जानते हो उनको किसी ने भी मसका नहीं लगाया आखिर पिर ठीक है बाबा दे दो जानते है ना जो उपैक्षा करता है उसकी उसको पीछे बराबर यह लगा है बोड़ी पूरी ने आपको लेना है, ये करना है, वो करना है, इसको थोड़ा भी कुछ हो जाए, मैंने कहा ना, मुझे कोई आपती नहीं है, और इंडिपेंडन्स के बाद भी, जब इंडिया पाकिस्तान का कुछ चालू हुआ, थोड़ा भी लड़ाई, आप जानते होंगे, थोड़े पास म इसको चाहिए, और देख सकता है, तो हिंडू मुस्लिम का थोड़ा चालू हुआ, अगें, वो फिर फास्ट का कदम उठा लिया उन्होंने, एकदम मरना सन्न दशा, बस उसी बल पर एक एक लड़ाई मिटती थी, फिर नहरू जीव अगरे कहते थे, भई देखो फिर आपन का त्याग इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं रहती थी, ये तो देश कल्लें के लिए कर सकते हैं ये लोग, आत्म कल्लें के लिए तो कुछ भी बात दा नहीं है इनको, अभी देखिए, एक नोवेंबर 82 में इन्होंने अन्न पान का त्याग कर दिया, इन्होंने जैसे ही त्याग किया, एक बहुत बड़ी लहर उठी, सब जग जग ये बात पहुंच गई कि विनोबा ने सलेकना की दृष्टी से अन्न पान का त्याग कर दिया है, एक उनके ही निकट वर्ती, मित्र ही रहे थे वैसे, उन्होंने गोपी चन्वाले चा, वर्धा के ही एक मित्र, क एक चीज़, ये बहुत अच्छी चीज़ है आपके रेकॉर्ड के लिए, बोपी चन्वाले चा ने हाई कोर्ट में एक याचिका दाखिल करी, वो ये इस बात की मांग करने के लिए, कि आत्महत्या है, किसी भी प्रकार रोका जाए, विनोबा जी को, रोको रोको, हाई कोर ने याचिका इस आधार पर खारीज कर दी, आउट कर दिया उसको, किस आधार पर कि व्यक्ति स्वातंत्र में हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता, और फिर कुछ समर्थन के रूप में, विनोबा जी जो कर रहे है, वो बहुत अच्छी स्टेप है, इस रूप में भी कई भात्य नहीं है, बल्कि ये है तो जीवन परिशकार की प्रक्रिया है. विध्यादर जी आधी, ये तत्कालीन सा विद्वान रहे, उन्होंने सब आर्टिकल्स आगे आहड किये. इंद्रिया गांधी ने, उस समय में इंद्रिया गांदी कोन होगी? इंद्रिया गांधी की क इतना तो तब पीम के स्टेच पर होगी वो अब वो वहाँ से वर्धा मिलने आई कि उनको विनोबाजी को ये भी बहुत समझना जरूरी है उनमें कॉन्वर्सेशन क्या हुआ मैं इन ही के शब्दों में थोड़ा पढ़के दिखाता हूँ देखिए उसी अरसे में देखो इसी भी प्रकर से अक्षम और निश्प्रेजन हो जाता है साधना भी नहीं की जा सकी तब शांती और समतब पुरोक उसका त्यागी आत्मा को शुद्ध दशा की और प्रयाण का द्वार है वो अवेकनिंग भी बहुत करी सोशल वर्कर्स ने आके खोलने का प्रयास किया कि हम मोह पाश में फसकर आतो देशवस इसको कुछ भी लांचन ने लगाए फिर गांदी जे उसी आरसे में उसी पिरेड में भारत की प्रधान मंती इंदिरा गांदी ने वर्दा कर बाबा से जल ग्रहन करने का अनुरोध किया पहले तो ऐसा होता था बहुत रिस्पेक्टली चलता था क्योंकि कितनी रिस्पेक्टेबल उन्होंने कदम उठाया है अन्ने जल का जिसको भाव नहीं है राग नहीं है उसको दुनिया के कौन से अनुकुलताओं के और प्रतिकुलताओं की कदर होगी जो ये हतियार डाल सकता है उसको किसी भी जगत के कोई अनुकुलता प्रतिकुलता कोई बात ही नहीं है उसमें देखो तो फिर क्या टॉक हो उनका मैं बताना चाहता हूँ आपके फिर और एक बिंदु पी मेरी तरफ से मैं उठाओंगा बाबा ने विस दिस बाबा विनो बाबा हुए को बाबा कहा जाता था बाबा ने बापू जी गांधी जी को कहा जाता था जितने बड़े जईव हैं उनके नाम लेना ठीक नहीं लगता ना तो एक कोड निकला जाता है बाबा ने इंद्रागंधी को ही इंद्रागंधी ने कहा अनुरूथ क्या कि आप जल्पान कुछ ग्रहण करे बाबा ने उल्टा इंद्रा जी को ये बोला कि बाबा ने इंद्रा गांदी को ही राम हरी का जाप करने का अनुरोथ किया क्या ये कह रहे आप जलपांग को घ्रण करों ये कह रहे नहीं बलकि आप ही राम हरी का जाप करों मतलब आत्मा परमात्मा के चिंतन में लग जाओ ये टाइम बरबाद करने के लिए नहीं है तो उन्हों ने उनको सलादी बल की बस और और बाबा ने स्विकर नहीं किया ये कुछ भी और उनका चलता रहा अगेन अगेन अभी प्रकरन पूरा नहीं हुआ है इसके बीच में कुछ और बात बोलो एक क्यों भाई यदि गवर्मेंट क्या इस रूल्स काइदा कानून बने तो फिर तो हम तो कुछ ही नहीं कर सकेंगे तो भाया क्या अपने वायराग्यों को देखकर कोई कदम उठाये जाता है कि कानून आवली और नियम आवली को पड़ पड़ के कोई कदम उठाता है और जो अपने वायराग्यों को देखकर कोई कदम उठाता है वो दुनिया के कोई भी रूल्स रेगुलेशन को बिल्कुल मैटर नहीं करता शेड सुदर्शन को देख लो उठा के लेके गए तो क्या तकलिव है उनको और पिर अंत में ऐसी तो दाशा हुई थी कल की उपकल की जब जब भी होंगे उनकी भी दाशा तो ऐसी होंगी ना तो सब कुछ मिटता देखकर वे तो सरेंडर नहीं करते तिसे को और कानून काईदा क्या कहता है मैं नगरेता पर रोक लगेगी फिर आईसी रोक लगेगी उनके रोक को लेकर फिर के मुनी उहना बंद होंगे क्या मुनी भेशी तो जरूर बंद होंगे लगांग लगेगी ये तो बहुत अच्छी चीज़ होगी बलकि सर्वाइवल आप दे फिटेस्ट की रिती नीती तब देखने में आएगी क्या क्या वाला मैंने ये अकबर का यादा रहा है अकबर ने नोटीच जारी करी कि कल जो तांसेन बईजु बावरा के जो होगा यहाँ पर क्या कहने चाहिए उसको कॉम्पिटिशन बोल दो जो होगा दोनों का उसमें कोई भी गर्दन नहीं हिलाएगा तीक है अब गर्दन नहीं हिलाएगा क्यों गर्दन नहीं हिलाएगा ना मतलब वो अनमोदन करना उसका और सब के पीछे जिसकी भी गर्दन हिली दिकी हम गर्दन अलग कर देंगे और उसी के बीच में एक जन गर्दन हिला रहा था वावा वावा के रूप में बोलो उसकी गर्दन चाट दी होगी फिर वो सच्चा आशिक है उसका वो सच्चा चाहता है संगीत का संगीत का प्रेमी सच्च मुच यह है कितनी भी प्रतिकुलताओं को थोड़ी देखता है वो पर वो सहज की प्रक्रेवों होकर रहेगी गुर्णने कोई नहीं गुमेगा इसा नहीं गुमेगा वईसा नहीं गुमेगा तो तो तुमारे अनुसर चलेगा क्या हमा रा हमने तु उकाड पेकर तुमको जो दिकेस हो करो और मान तुमका अचारे आदी आदी सबको जेल में डाले ये में डाला अब वो कहाँ पार पड़ी गया इसी तो समझ में आता है चलना आगे देखिए पढ़ना चाहिए खुब पड़ा एक सर्मद मैंने आपको बता था नंगा गुमता था अकबर के काल में और जैनित्तो का प्रचार किया मुस्लिम बींग मुस्लिम और देखो उसको औरंगे जेब ने जेल में डाल दिया था अब वो वहाँ का भी पूरा लिखा है उसकी प्रूरती कैसे रहती थी ना ढंक से सोता था ना कुछ बोलता था ना चलता था अपने आप में मगन रहता था ऐसे कुछ चंदे है तो जानते है औरंगे जेब पर बहुत उस ततकलिन राजा पर बहुत प्रेशर बना जो भी राजा रहा होगा कौन था वो लड़का उसका दारा दारा जो भी होगा बहुत प्रेशर रहा उनके बाद औरंगे जेब आया ना दारा को मार के और दारा ये तो चाहता था जैनियों को बहुत मुस्लिम शासक के सब कोई विरुदक थोड़ी थे इसलिए तो मुस्लिमों ने ही सुल्तान शब्द क्यों खड़किया जानते हो मैंने अभी पूरा लिया इसको सुल्तान वड़बी सूरी तरान है मुल में वो क्या है वड़ी सूरी तरान ये आचरों की रक्षा करने वाले मेरी तरब से कुछ ने आपको लगता होगा ये बहुत जुगाड जुगाड लगाते है मेरा कुछ नहीं है बाबा तुमको क्यों जुगाड लग रही है तुम बताओगे मैं दिखाओंगा आपको और देखेंगे तो तो आप प्रमान करना अब मुस्लिमों ने मुस्लिमों ने भी सभी एक सरीके थोड़ी होते है बलकि आउरंगाजेब का उल्टा हुआ जेनियों की प्रतिमाए खंडित नहीं करी उसने कभी भी और पहले हुआ ऐसा बाद में कभी भी उसने जेनियों की कम से कम प्रतिमाए खंडित नहीं करी है और स्पष्ट कहकर नहीं करी थी चलो जो भी हो मैं तो कहा तक आया वैसे तो सर्मत भी जब अंदर गए तो बहुत प्रेशर बना औरंगजेब पर कि उसको खतम कर दो तो औरंगजेब नहीं कहा कि कुछ भी होए अपन कितना भी जले मरे इर्शा मतसर करे मारा मृत्यू दंड तो कदापी नहीं दिया जा सकता इसके लिए क्योंकि मृत्यू दंड इसके लिए दिया जाना यह बहुत हींता होगी भावों की क्या अपरत के नाम पर क्या दर्च करें के भाव पर तुम क्या क्या उसने बता तुम तो ऐसा तो नहीं हो सके, नहीं किया उसने आईसा चलो अपने आओ मुद्दे पर, कहा तक आये हम तो मैंने तो बीच में एक मुद्दा खौला हो ऐसे कौन सा मुद्दा खौला है सक्षम अभी एट टॉक चल रहा है इनका एट टॉक को भी मैं पूरा कर रहा हो मैंने क्या बीच में एक मुद्दा खौला मैंने एक खौलने का प्रयास किया लोगों की बाइंडिंग के हिसाब से वो बाउंड होगा, ऐसा बिलकुल नहीं है गोवर्मेंट तो ऐसा कर रहे है फिर क्या होगा, फिर क्या होगा अधिनता में तुम को रहना है लोग के, उनको कौन सा वोट करना और उनको कौन से फैसलिटी चाहिए भईया मुनी नाम अलो की कृत्ती, वो तो कौन से लोग का संपर करना है वो तो सब छोड़ चाड़ के गए राजा आये, कोई आये, रती आये, महरती भी आये, अब मिलने गुर्देवी कह देते थे चर्चा थाई गए, बड़ा-बड़ा सेट आये थाई गए, खेतम अब मुने राज को तुम बोलोगे तो यह आये, वो आया है उनसे तो यह भी आपक्षा नहीं कर सकते, क्या चर्चा थाई गए, नहीं, विकल्ब ही थाई गया ग्रहस्ता आवस्ता खतम हो गए तो विकल्ब खतम हो गए ने, बुला-बुला कर कुछ भी पूछने का बुला-बुला कर कैसी बात करते हो, हमारा मिलना जुनला किस से होता है हमसे मिलना है, मतलब तो उन्होंने गल्टी पा ली है हमसे कोई मिला जाता है हमसे मिलने की एक ही परक्रिया है, बोलो उतारो हमसे मिलने की एक ही परक्रिया है, क्या मिलना किसको कहते है मालूम तेल और फाने में मिलने की बात होती है मिलने के लिए तुमको कपड़े उतरने पड़ेंगे बेटा तुम मिलोगे और तब भी हम अमेल मिला भी होगा वो भी और उसनो ऐसा में अमेल मिला तो वहापर भी है कहापर सिद्द चक्र में भी है इसा तो सिद्धो में भी साथ में रहना मातर के मिलना होता है क्या दुवीद संग भीने सिद्धू पी ओगी मुनि उद्धम निज दिहानी ठीक है मैंने एक दिन लिया थे आपर जैसेन आचारे हैं ना उनके पिता जी भी मुनि थे उनके दादा जी भी मुनि थे तीनों एकी संग में परमपरा इसी चलती थी तो उनके पिता ने बहुत आगरे किया तो लिखना लिखना तो केवल एक तो कहते हैं कि हमारे गरहस्ता उस्ता के पिता है उन्होंने लिखा प्रशस्ती में और फिर उनको बार-बार बन रहा है प्रेरना के रुप में कि लिखो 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 मैं तो लिख रहा हूँ एक धर्म के प्रती जुकाओ के रुप में लिख रहा हूँ कोई पिता कह रहे है इसने में बिल्कुल ने लिख रहा हूँ अभी देखे आगे क्या हुआ इसको बढ़ो यह आज की डेट क्या होगी डेट आज की डेट क्या है आज की एक नॉम्बर 82 में तो उन्होंने अन्नपान का त्याक कर दिया है तेरा तारिक थी कितनी तेरा तारिक तेरा तारिक को उन्होंने एक जन को बुलाया और पूछा कु जरा तरीक की बात है अभी तक अन्डपान का थ्याग ही है तो बस उन्होंने का the day after tomorrow पंदरा तारिक को वो तो तीथी में ही है खेर वो तो कोई तारिक की बात नहीं लेकिन तब जब यह गए ते तो 15 नवंबर के तो 15 नवंबर सुबह पव फटने के समय ऐसा कहते है उसको मतल बिल्कुल उसी टाइम पर इन्होंने देह का तया किया अभी तया किया यह कोई परपस लिए और प्रिप्लैन नहीं हो सकता लेकिन एक कुछ ऐसा योग बना तो फिरे सब जगह हो गई तो फिर उन्होंने बस पूछा था तेरा तारिक को कब हुआ था निर्वान इनका तो कहत डॉक्टर्स ने लेकिन बिल्कुल सुबह से पूलिस अगरे सब उस कैंपस में घुम रहे थे मतलब एक प्रकर से ऐसा लगा था कि उनके स्वास फिर इनको दिखाओ उनको दिखाओ यह चल रहा था तो आईसा आनुमान है उसी दिन में उसी टाइम पर उन्होंने देहकत य गई थी और उन्होंने देखो यह लोग विरोध का मूल कारन होता है हमारी असफलता क्या कहा लोक विरोध तब ही हो पाता है इसने में कहते हुए एका जन समाधी में गड़बड करेगा तो वे तो अटेक करेंगे आप तो आत्मा था है आप तो जबरन दे रहे आप पिर त चन तो सलेकना देने वाले पर भी आएगा, बेचर वो भी संकट में फज जाएगा, एक क्या सफलता होगी तो फिर पूरा धुमिल हो जाएगा, और सफलता होगी तो किसी को कोई बात नहीं है उसमें, हमको सफल कुछ करके दिखाना है, अब वो यह हुआ, अभी थोड़े दि कि मांगी तुंगी में, कि वो अभी उनका स्वास तो बहुत अच्चा है और उनकी डेडलाइन खड़ी है, पाच दिन के बाद, तो और उनका त्याक करना चालू किया है, मैंने कहा था न आपको, पहले दिन आप लोग नहीं थे, क्या, आप लोग नहीं थे, उनका फिर से क कबजे में हैं भी आरिकाँ के, वे क्या अपनी मानेंगे क्या, उनके जब आदमी उनके अनुसार उनके पास रह रहा है, तो उनके अनुसारी चलेगा ना कुछ भी, अपनी कब मानने वाले हैं, लेकिन नियम यह है, स्वस्त दशा में, सलेकना किसी को भी नहीं दी जाती, नहीं लेनी चाहिए, वैसे ही मानू पर यहसे हाँद धोना कोई समझदारी का काम नहीं है, कोई समझदारी का काम, ठीक है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर छटवाशातों गुनस्तान बन सकता है, और वहाँ पर बहुत होगा, पर इतना पुन्ने कहा है, तो कहा जाने वाला है कहा पर कहा जाने वाला है ग्रेवे को युक तो जाने नहीं वाला है भी तू तू जा जाकर कहा जाएगा देवंगलाओं के बीच में ही तो रहेगा तू तो वहाँ पर जाएगा और बर्बस अरसायम में फिर से जाना यो कोई समझदारी के बात नहीं है जितना टाइम छटवे साथ गुनस्थान में यहाँ पर बन सकता है मानो पर्ये के लिए तरस्ते हैं नरकाया को सुर्पतितर से सोदुरिलभ प्राणी वे तरस्ते हैं यहाँ के लिए और तुँ वहाँ जाने के लिए तरस्ता है तो यह कोई समझदारी नहीं होती टाइम तो हो गया है चलो अपना जो प्रकरन चल रहा है उस प्रकरन के कंटिनिएशन में हम कल से चलेंगे तिसरा चंद हमारा चल रहा था इसमें से जिसमें बात आ रही है कि सलेखना यह आत्महत्या नहीं है कारण क्योंकि उसमें रागादी के अभाव नहीं थे रागादी मंतरेन और नास्ती अत्मगातो हो ऐसा सपष्ट उन्हेंने की है और आपन वर्तमान परिप्रेक्ष में भी इसको जोडने का प्रयास कर रहे है कि वर्तमान परिप्रेक्ष में भी किस प्रकर सिद्धियो हो रही है इसके हम इसको देख रहे है ओम लो